पहले के जमाने से ही महिलाओं के पायल पहनने का चलन चलता चला रहा है आपको बता दें यह महिलाओं के सोलहस शिंगार में आती है लेकिन प्राचीन समय में पायल विशेश संकेत के लिए पहनी जाती है पताया जाता है कि इस तरी कहीं आए या जाए तो पायल से उसके आने जाने का संकेत मिलता रही और वास्तु शास्तर के अनुसार पायल के स्वर से सकारात्मा कूर्जा भी दूर होती है पायल के आवाज से घर में सकारात्मा कूर्जा का संचार होता है इसके पहनने से सेहत भ पहती है यदि महिलाओं के पायल की धातू सूना या चांदी जब पैरों से रगड़ती है तो हड़ियों के लिए काफी फाइदेमंद होती है इससे हड़ियां मजबूत होती है आपको बताते चलें कि पायल सोने और चांदी दोनों धातूं की होती है लेकिन शास्त्रों में चांदी की पायल पहनना काफी शुब माना जाता है कहा जाता है कभी भी सोने की पायल नहीं पहनने चाहिए सोना कीवल गले और सिर की शुब बढ़ाता है इसलिए शास्त्रों में सोने की पायल को पैरों में पहनने का जिक्र बहुत कम मिलता है पैरों में सोने की पायल पहन कर दो कर दो कर दो कर दो